नमस्कार दोस्तों इंबिया कनाडा में पाई जाती है यह दिखती केबल साधारन है लेकिन यह साधारन नहीं है क्योंकि अचानक से ही इस पर धब्बे निकलाते हैं यह धब्बे बहुत ज्यादा डराबने होते हैं और गर्मी के मोसम में यह बहुत ज्यादा उभरे हुए होते हैं दरसल यह और कुछ नहीं बलकि मिट्टी के टीले हैं लेकन ये डहते क्यों नहीं और ये अचानक कहां से प्रकट हो जाते हैं ये अब तक एक राज है नमबर 8 ग्रूम लेक एरिया 51 को को नहीं जानता ये लेक भी एरिया 51 के पास ही है और दोस्तों एरिया 51 की तरह ही इस लेक पर भी अबे बनाने के लिए और बामिंग करने के लिए फोड दिया गया है इस जील के नीचे पाई गई जमीन बहुत ज्यादा रहसे मही है क्योंकि आम तोर पर किसी जील को सुखाए जाने पर कई सालों तक तो जमीन में नमी बनी रहती है लेकिन ये बहुत जल्दी ही सूप पाने वाली जील है और इसका पानी ही इस जील का सबसे बड़ा आश्चर्य है ऐसा माना जाता है कि ये जील एक खास तरह के बैक्टिरिया से घिरी हुई है और इस बैक्टिरिया के कारण ही इस जील का रंग गुला भी है बबल के रंग की ये जील अपने आप में ही काफी खतरनाक है और इसमें मौझूद बैक्टिरिया का तो खैर कोई जबाब ही नहीं नमबर 6 पीली ट्वाइस लेक्स ये जील केरूटिया में इस्थित है और जितनी ज्यादा खतरनाक है उतनी ही ज्यादा खुबसूरत भी इस ज्जील को बनाने के लिए इसके आसपास लगभग दस से भी ज्यादा छोटे छोटे ज्हरनी है ये ज्जरने बहुत ही ज्यादा खुबसूरत है और सबसे बड़ी बात ये है कि इस ज्जील में कोई भी जल्यजीब जिनदा नहीं रह पाता इसलिए आप बिना किसी ज्जिजक के इसमें डुबकी लगा सकते हैं लेकिन किसी जलिय जीव का इसमें सर्वाइब ना कर पाना ही इस जील को खतरनाग बनाता है। इसे पुराने जमाने के राजाओं बाले लेक की तरहे आज भी देखा जाता है और इसका रहसे भी उन्हीं से जुडा हुआ है। लौकनेस के किनारे पर एक बहुत बड़ा सा किला है और लौकनेस के पानी में बहुत बड़ा शैतान रहता है। ऐसा ना मैं कह रहा हूँ और ना मैं मानता हूँ ऐसा मानना है यहां के लोगों का। यहां पर कई मौते भी हुई हैं जिसमें कि यहां के आम लोगों का मानना है कि इन मौतों के पीछे पानी में मौजूद उसी शैतान का हाथ है। अब सच्चाई क्या है ये तो बहीं जाकर ही पता चलेगी लेकिन ये बहुत ही खतरनाक लेक है। ये जील अपने आप में एक करिशमाई और रहसमाई जील है। एक तो यहां अपने तरह की इकलोती जील है क्योंकि जिस जगहे पर यहां मौजूद है बहां ऐसी जील का होना किसी बड़े करिशमे से कम नहीं। ये जील बहुत ज्यादा खुबसूरत है और ऐसा लगता है कि इसे डिजनी के किसी शो की टीवी स्क्रीन से उतार कर रख दिया गया हूँ। ये लेक मौजूद है पलाओ में। इस लेक से जुड़ी सबसे खास बात ये है कि जब इसमें डुब की लगाएंगे तब आप अकेले नहीं तैर रहे होंगे। आपके साथ इस जील में कई सार ना होने के कारण जली फिश यहां पर रहने लगी हैं। लेकिन उन्हें यहां कौन लाया है ये आज भी एक मिस्ट्री है। नमबर दो अबराहम लेक। ये जील इंसानों की बनाई हुई सबसे बड़ी वाटर वाडिज में से एक है। इसे इस तरह बनाया गया है कि ठंड म ये पूरी तरह जम जाती है और गर्मियों में भी ये जमी ही रहती है। इसे बनाने का उदेश्य आज तक पता नहीं चल पाया है। लेकिन यह जील खुबसूरत है। और मौसम के हिसाब से बदलने के करण ये जील रहसमें भी है। ये जील कनाड़ा के एलवर्टा में मौ अगर आप यहां कभी जाएं तो स्प्रिंग के मौसम में ही जाएं। और नमबर एक हैवीज लेक अब बढ़ते हैं अपने नमबर बन की तरफ। हमारी लिस्ट में नमबर बन पर है हैवीज लेक। हैवीज लेक बहुत ज्यादा रहसमें लेक है लेकिन पॉजिटिव तरी हर समय 35-40 डिगरी सेल्सियस के बीच में रहता है और यहां लोगों की डिप्रेशन जैसी बीमारियां तक ठीक हुई हैं। तो दोस्तों ये थी दुनिया की सबसे खतानाग जीलें। हमें कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और ये भी बताएं कि अगर आपको इन में से किसी जील में उतरने का मौका मिले तो आप किस में उतरना चाहेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यबाद।